Hello everyone, बहुत से लोग इस चीज़ को लेकर के डाउट में है कि जो घटना चक्र के कंपाइलेशंस आते हैं history, geography, polity, economy, science, environment and U P के लिए, जो यूपी स्पेशल के लिए तत्सार आती है, तो इसमें कई लोगों के पास पुराने एडिशंस हैं, यानी कि दो हज़ार सत्रह का है, अठारह का है, सोलह का है, बीस का है। कुछ लोगों के पास ऑब्वियसली नए हैं, कुछ लोगों के पास घटना चक्र कंपाइलेशंस हैं ही नहीं <coughs> सॉरी, वो उसके जगह पर दृष्टि की जो क्विक बुक्स आती हैं, जो डिफरेंट डिफरेंट बुक आती हैं, उनको फॉलो कर रहे हैं। देखिए मैं दो चीज़ यहाँ पे शेयर करूंगा, उनको ध्यान से सुनिएगा। पहली चीज़ कि मेरे पास दो हज़ार सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस का है, इक्कीस का है, बाईस का है, तो क्या मुझे नया लेना चाहिए या उससे काम हो जाएगा? देखिए अगर आपकी किताब, आपका कंपाइलेशन, जो बुक आपके पास है, अगर वो पढ़ने की सिचुएशन में है, अगर उसकी ऐसी कंडीशन है कि आप उससे पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं, समझ में आ रही हैं चीज़ें, उसके जो क्वेश्चन हैं, आंसर्स हैं, आपको समझ में आ रहे हैं, पढ़ने इतने टीयर ऑफ नहीं हुए हैं या उसमें आपने इतना ज़्यादा ओवर राइटिंग नहीं की है, आपने इतना काटा पीटी नहीं की है कि आप उसको पढ़ सकते हो, अंडरस्टैंड कर सकते हो, तो उसी से पढ़ो। स्पेशली जो हिस्ट्री ज्योग्राफी होता है, जो पॉलिटी है, इन सब में बहुत सारी चीज़ें चेंज नहीं होती हैं। जैसे एनवायरनमेंट है तो एनवायरनमेंट में नेशनल पार्क्स होंगे या वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होंगी या बर्ड सेंचुरीज होंगी, तो ये ऑब्वियसली चेंज हो जाती हैं, या जैसे वेटलैंड्स वगैरह हैं तो ये चेंज होती रहती हैं, दो तीन अपडेट होती रहती हैं। सो वो आपको अपडेट कर लेना है। अगर आप उतना अवेयर नहीं हो, आपने करंट की चीज़ों को अपडेट नहीं किया और आप उसी से पुराना रटते गए, तो ऑब्वियसली आपके लिए वो सही नहीं रहेगा, आप गलती कर दोगे। लेकिन जो हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, ये ज़्यादा चेंज नहीं होता है। जैसे इकॉनमी है तो इकॉनमी में हर साल बजट आता है, इकॉनमी सर्वे आता है, सो वो सब चीज़ें रेगुलर बेसिस पर चेंज होती हैं हर साल, तो वो आपको अपडेट कर लेना है। लेकिन जो पुरानी चीज़ें हैं, जैसे अगर उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ सत्तर की कोई अगर योजना है तो वो नहीं बदल जाएगी। पॉलिटी में जो आर्टिकल्स हैं वो नहीं बदल जाएंगे। पॉलिटी में जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ है, फंडामेंटल राइट्स हैं या आपकी प्रियम्बल है, ये नहीं बदल जाएगी। जो केशवानंद भारती का केस है या जो गोलकनाथ का केस है या जो आपका मिनर्वा मिल्स का केस है, ये नहीं बदल जाएगा। ज्योग्राफी में अगर आपका जो मानसून का पूरा कॉन्सेप्ट है या जो बे ऑफ बंगाल का जो पूरी जो उसका कॉन्सेप्ट है या जो आपका जो ये अरब सी वाला है, ये सब बदल नहीं जाएगा। तो ये सब आपको बेसिक बेसिक समझनी है। हिमालय अगर आपने चार साल पहले किसी बुक से पढ़ा होगा पुरानी किताब से, या अभी आप नई बुक से पढ़ोगे तो हिमालय जो था वो अगर नॉर्थ में था तो वो नॉर्थ से साउथ में नहीं आ जाएगा। तो ये चीज़ बेसिक है, आपको समझना पड़ेगा। तो इसलिए अगर आपकी पुरानी किताब, पुराना कंपाइलेशन पढ़ने की कंडीशन में है तो आराम से उसी से पढ़िए। दूसरी चीज़ ये आती है कि जो घटना चक्र का जो नया कंपाइलेशन है, जो नए नए इनके जो एडिशन आया है, उसमें आगे नोट्स दिए रहते हैं और पुरानी जो कंपाइलेशन थे उसमें नोट्स नहीं है। जैसे अगर आप पंद्रह, सोलह, सत्रह का उठाओगे तो उसमें इतना नोट्स वोट्स आपको नहीं मिलता है। सो, होता क्या है कि देखो, जब भी कभी कोई इस तरीके से पब्लिकेशन अपना नया एडिशन निकालता है तो वो प्रूफ रीडिंग करता है। प्रूफ रीडिंग का मतलब क्या है कि जो पुरानी गलतियां वलतियां हैं उस पर वो लोग काम करके नई चीज़ों में थोड़ा सा अपडेट करते हैं एंड कुछ कुछ चीज़ें वो अच्छी करने का प्रयास करते हैं, इंप्रूव करने का प्रयास करते हैं ऑब्वियसली। सो नए कंपाइलेशन में क्या होता है कि आपको क्वेश्चन एक दो अपडेटेड मिल जाते हैं। दो हज़ार बाईस तक का, तेईस तक का आपको पूरा जो भी लेटेस्ट जब आया होगा, जैसे दो हज़ार तेईस है तो उसमें बाईस तक का पूरा अपडेटेड है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि उसमें नोट्स को बहुत अच्छे से समराइज किया हुआ है। तो अगर आप अफोर्ड कर सकते हो, देखो जो इंसान अफोर्ड नहीं कर सकता उसकी बात अलग है, वो फिर you know नहीं कर सकता ना, सो, लेकिन जो अफोर्ड कर सकता है वो ले ले। तो उससे क्या होता है कि आप अपडेटेड रहते हो, आपको बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता है, आपके सामने चीज़ें आपने उनको पढ़ लिया, अब आपने पता लगा कोई चीज़ पढ़ी, अब वो दो हज़ार अठारह की आपके दिमाग में चार बार ये चीज़ आ रही है कि यार नए वाले में पता नहीं क्या दिया होगा, नए वाले में पता नहीं क्या एक्स्ट्रा उन्होंने दिया होगा, मेरा वो स्किप ना हो जाए, मैं वो मिस ना कर दूं, तो फिर नया ले लो। वो दो ढाई सौ रुपये से आप कुछ बचा नहीं लोगे। वो दो ढाई सौ रुपये की आप मूवी देख लेते हो, बर्गर खा लेते हो, पिज्ज़ा खा लेते हो, ऊबर से चले जाते हो, ऑर्डर कर लेते हो, या और भी कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें आपका उतना पैसा खर्च होता है, उतना एक्सपेंस आपके रहते हैं। सो इसलिए उन सब चीज़ों पर बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। मेन चीज़ ये है, इंपॉर्टेंट ये है कि जो भी चीज़ आपके पास है, जो भी चीज़ आपके पास है, उससे आप कितना मैक्सिमम निकालते हो। अगर आपके पास दृष्टि क्विक बुक है तो उससे पढ़ लो, उससे पढ़ लो। देखो एक चीज़ समझो, जो सोर्स है उससे आपको मैक्सिमम निकालना है पहले, ये आपको ध्यान होना चाहिए। घटना चक्र के कंपाइलेशन में इसलिए कहता हूँ कि ये बेसिक है, ये कंपलसरी है, because वो कंपलसरी है। आप किसी भी चीज़ से घटना चक्र कंपाइलेशन को रिप्लेस नहीं कर सकते कि हम घटना चक्र नहीं पढ़ेंगे, हम दृष्टि को एक बुक पढ़ लेंगे, तो फिर दृष्टि को एक बुक पढ़ लो, बट पढ़ने के बाद आपको फिर रियलाइज होगा कि जो चीज़ें घटना चक्र में थी वो दृष्टि को बुक में नहीं है, या जितना फायदा घटना चक्र से हो रहा था वो उतना फायदा दृष्टि से नहीं हो रहा है। सो घटना चक्र के कंपाइलेशन बेसिक है, ये आपके पास होना ही चाहिए, नहीं है तो ले लीजिए। अगर आप अफोर्ड नहीं कर सकते हैं लेना, सो फिर आजकल हर चीज़ की पीडीएफ अवेलेबल हो जाती है, थोड़ा सा मेहनत करिए उसके लिए, टेलीग्राम वगैरह पे या इधर उधर सोर्सेज पे आपको कहीं से किसी फ्रेंड फ्रेंड के पास हो ऑनलाइन उसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी। सो या तो टैबलेट में पढ़ लीजिए या फिर उसको लैपटॉप पर पढ़ लीजिए या कंप्यूटर पर अपने जो भी आपके पास हो। बहुत और देखिए बहुत से लोग पूछते हैं कि नहीं हम उस पर नहीं कर पाएंगे तो क्या मोबाइल पर, मोबाइल पर आप नहीं कर पाएंगे, इतने मोटे मोटे कंपाइलेशन है, चार सौ पाँच सौ छह सौ पेजेस के कंपाइलेशन है, आप मोबाइल पर कैसे पढ़ेंगे, आपकी आंखें खराब हो जाएंगी, आप पेपर ही नहीं दे पाएंगे। आप इस चीज़ को समझिए, किसी अनुभव के साथ, कुछ एक्सपीरियंस के साथ आपको चीज़ बता रहा हूँ, थोड़ा सा उस चीज़ को मतलब आप समझ सकते हैं। आप नहीं कर पाएंगे, आप चार सौ छह सौ पन्ने की जो बुक है, जो कंपाइलेशन है, वो मोबाइल पर पढ़ना नहीं है पॉसिबल। हाँ, दो चार टॉपिक है, कोई ऐसी चीज़ जिसमें आपको लगता है कि हाँ ये इसमें दिया है, यहाँ पे लाओ मैं देख लूँ, मैं अभी नहीं जाकर पढ़ सकता, तो आपने वो देख लिया, वो एक अलग चीज़ है। तो ये सब बेसिक चीज़ें हैं, जो मटेरियल आपके पास है उससे पढ़िए, बट अगर घटना चक्र अफोर्ड कर सकते हैं तो जरूर पढ़िए, उससे आपको फायदा होगा। देखिए होता क्या है कि जो चीज़ें घटना चक्र में हैं, जो फैक्ट्स उसमें दिए हुए हैं, जो कॉन्सेप्ट्स उसमें दिए हुए हैं, जिस तरह से उसमें क्वेश्चंस को उन्होंने कंपाइल किया है, वो आपको जितने चीज़ जितने पेजेस में मिल रहा है, इतना अगर मोटा कंपाइलेशन है, अगर कोई और उसको बनाएगा तो इतने में बनाएगा, ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी, और तब भी वो शायद ये चीज़ ना दे पाए। तो उन्होंने जो मेहनत कर रखी है, जो काम कर रखा है, उसकी वैल्यू करिए, उसको अप्रिशिएट करिए एंड उससे पढ़िए, आपको हेल्प मिलेगी। अब आपका ये है कि नहीं मैं घटना चक्र नहीं करूंगा, मुझे लग रहा है कि रिपीटिशन हो जाएगा, तो फिर जो सोर्स आपके पास है उसी को चार बार करो, उसी को पांच बार करो, तो कम से कम आप जो सेवेंटी एटी परसेंट कंटेंट है घटना चक्र का वो आप यहाँ से रेप्लिकेट कर लोगे। आप उस इंसान से कंपेयर मत करो जिसने ऑलरेडी छह एट अ टाइम यूपीएससी के दे रखे हैं, उसने घटना चक्र नहीं पढ़ी because उसने सारी किताबें पढ़ रखी हैं, उसने पचास टेस्ट लगा रखे हैं vision I A S, insights I A S, I A S Baba और फोरम I A S के, तो उसको कोई जरूरत नहीं है घटना चक्र पढ़ने की, because वो चीज़ें बेसिक बेसिक जानता है, उसको पता है कि कहाँ से कैसे क्या करना है। बट आप नहीं जानते हो, तो आप नहीं जानते हो तो आपको जितना बता रहा हूँ आप उतना कर लो, आप ज़्यादा दिमाग मत लगाओ। आप दिमाग लगाओगे तो फिर आप चार गलतियां पहले करोगे, फिर पांचवी गलती के पास आओ पाओगे, फिर कहोगे मैंने ये चार गलतियां की, फिर आप उन चार गलतियों को अनलर्न करने में आपको फिर समय लग जाएगा तीन महीना, और उतना समय आपके पास है नहीं। इसलिए टू the point जो चीज़ें हैं, जो कट टू कट चीज़ें हैं, जैसे आपके क्वेश्चंस डायरेक्ट बनते हैं, उनको सीखो, उनसे आगे बढ़ो। मैंने ऑलरेडी अभी तीन चार वीडियो बनाया, उसमें मैंने बताया पूरा कि ज्योग्राफी में ये ये चीज़ें हैं, ये ये इंपॉर्टेंट है, हिस्ट्री में ये ये इंपॉर्टेंट है, एनवायरनमेंट में स्पेशल मैंने चैप्टर बताया पूरा, उसमें समझाया कि ये है, बट लोगों से वो नहीं देखा गया। इसलिए नहीं देखा गया क्यों? क्योंकि उसमें मैंने टू the point सारी चीज़ें बताई हैं। लोगों को क्या चाहिए कि दो सौ पन्ने की पीडीएफ या एक बुक बता दो। अब बुक बता दी, अब बुक में से पढ़ना कैसे है ये जानना इंपॉर्टेंट है। कौन सा टॉपिक पहले पढ़ना जरूरी है, कौन सा टॉपिक ज्यादा आता है, किस टॉपिक से डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं। जब तक ये नहीं समझोगे तब तक एग्जाम में क्वेश्चन कैसे होंगे। वहां पर एक एक क्वेश्चन का खेल है, दो दो नंबर का खेल है, एक एक नंबर का खेल है, आधे नंबर से लोग फेल होते हैं। सीसेट में देख लो, सिक्सटी सिक्स लाने, सिक्सटी फाइव आए आपका नहीं होगा, सिक्सटी फाइव पॉइंट फाइव आए आपका नहीं होगा। सो आपको ये समझना पड़ेगा। अगर आपका ये प्लान नहीं है, अगर आपने ये चीज़ें नहीं देख रखी हैं कि कहाँ से घटना चक्र से कितने क्वेश्चंस मेरे हो जाते हैं, कितना उसमें जो चीज़ें हैं वो ईजिली वहाँ पर मिल रही हैं और उससे मुझे तैयार कर लेना है, तो कहीं ना कहीं आप प्रिपरेशन में बहुत पीछे हो। दृष्टि क्विक बुक्स की किताबें बहुत बढ़िया हैं, दृष्टि की जितनी बुक्स हैं वो बहुत बढ़िया है, लेकिन उसमें आपको कुछ कुछ चीज़ें नहीं मिलेंगी और कुछ कुछ चीज़ें बहुत अच्छी मिलेंगी। तो ये सब चीज़ें आपको समझनी पड़ेंगी, कौन सा टॉपिक मुझे कहाँ से पढ़ना है और कैसे पढ़ना है। यही तो स्ट्रेटजी होती है ना, यही तो प्लानिंग होती है ना।
आपको कोई बस किताब बता देता है, आपने देखा होगा हर जगह पे हर चैनल पे आपको ये बता दिया गया ये बुक इंपॉर्टेंट है, ये पढ़ लो। फिर कोई दूसरा इंसान आया उसने ये बुक बुक लिस्ट बता दी, फिर तीसरा चैनल आया उसने ये बुक लिस्ट बता दी, उसने कह दिया दस घंटे पढ़ लो, उसने कह दिया बारह घंटे पढ़ लो। आप चार घंटे नहीं पढ़ पाते हो, तो जब आप चार घंटे नहीं पढ़ पाते हो तो आप दस घंटे वाली स्ट्रेटजी क्यों लगा रहे हो? आप फेल हो गए ना, फिर आप कहोगे मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, तीन साल हो गए मुझे, मैंने उसमें भी दिया था उसमें भी दिया था, मेरा नहीं हुआ। नहीं हुआ इसलिए because आप कहीं ना कहीं गलतियाँ कर रहे हो एंड उस गलतियों को आप रियलाइज नहीं कर रहे हो, आप उनको पकड़ नहीं रहे हो और उन पर काम नहीं कर रहे हो, उन्हें दूर नहीं कर रहे हो। तो ये सब बेसिक चीज़ें आपको समझना पड़ेगा, बहुत ज़रूरी है ये। I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ क्लैरिटी मिली हो। अगर अभी तक चैनल को ज्वाइन नहीं किया है टेलीग्राम को और नए हो इस चैनल पे अभी आपने ज्वाइन किया है तो चाहो तो वहाँ पे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हो। वहाँ पे फ्री मेंटरशिप प्रोग्राम ऑलरेडी चल रहा है, कोई उसका चार्ज वार्ज नहीं है, कुछ भी नहीं है। जो चीज़ें वहाँ पर मैं शेयर कर रहा हूँ, जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ, आज से छः महीने बाद वही आपको सामने दिखेंगी कि देखो एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आए हुए हैं। बट अभी बता रहा हूँ तो आपको समझ में नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं। बट अगर आपको लगे कि हाँ ये एक्चुअल में आपके लिए हेल्पफुल है, आप ऑलरेडी अगर प्लान फॉलो कर रहे हो तो आप उसी को, उस पर ट्रस्ट करो, उस पर भरोसा रखो, आपको छः महीने बाद रिजल्ट दिखेगा। आपके सामने क्वेश्चन पेपर जब होगा ना तो वहां पर सारी चीज़ें ऐसी पब्लिक रहेंगी एंड आपको दिखेगा कि यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आए हुए हैं। तो ये समय जो है ना, इसमें बहुत ज़्यादा एनालिसिस में मत लगाओ कि, कि ये जो चीज़ मैं कर रहा हूँ ये सही है या नहीं। जो चीज़ें अगर एक बार उस पर लग गए, उसमें पहले से दिमाग लगा रखा है कि ये चीज़ सही है और ये मैंने की है, इससे मुझे फ़ायदा मिला है, उसको करते रहो, उसको करते रहो, उसको लगातार तीन महीना करोगे, खुद तुम्हें दिख जाएगा कि यार हाँ मैं एक अलग लेवल पर आ गया हूँ, मैं एक अलग लेवल पर आ गई हूँ, अब मेरे अंदर वो चीज़ है, मैं उस लेवल पर हूँ। खुद को नीचा समझना, खुद को नीचा समझने का मतलब कि खुद को प्रिपरेशन में नीचे रखना कि नहीं मुझसे नहीं होगा, मैं कमज़ोर हूँ, मैंने अभी उतना पढ़ा नहीं है, लोग तो पता नहीं कितना पढ़ रहे हैं। हर किसी को नया पढ़ना पड़ता है। अगर कोई आई ए एस का मेंस भी दे रखा है ना किसी ने तीन बार, उसको भी अगर आर ओ आर ओ का प्रीलिम्स का एग्जाम देना होगा वो भी पढ़ के जाएगा, ऐसा नहीं है कि वो नहीं पढ़ के जाएगा। It's just कि उसको थोड़ा मेहनत कम करनी पड़ेगी because उसने कुछ चीज़ें पहले ही मेहनत से कर रखी हैं, पहले ही उसने मेहनत करके उतनी चीज़ों को पढ़ रखा है। सो, मेहनत सबको पढ़नी पड़ती है। करंट अफेयर्स ऐसा नहीं है कि वो पढ़ के नहीं जाएगा तो उसके पच्चीस में से बीस सही हो जाएंगे एंड आपके नहीं होंगे। सो, खुद को कहीं ना कहीं प्रिपरेशन में ऊपर रखो, कॉन्फिडेंस रखो, खुद की प्रोसेस पर भरोसा नहीं करोगे, खुद के ऊपर भरोसा नहीं रखोगे तो कोई चीज़ नहीं हो पाएगी। ये चीज़ समझो, छोटे छोटे चैलेंजेस आएंगे और उनसे गिर जाओगे, इसलिए दृढ़ संकल्प अपना रखो। और अगर दृढ़ संकल्प नहीं रख सकते हो, अगर आपका हौसला टूट रहा है तो फिर चीज़ें आपके लिए टफ होंगी। और डे टू डे बेसिस पे ये चीज़ करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं है कि एक दो दिन का है ये पूरी प्रोसेस। ये जो छह महीना जब तक आपका प्रीलिम्स का एग्जाम नहीं हो जाता तब तक ये कॉन्फिडेंस आपको लेकर के रखना पड़ेगा। I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ फायदा मिला हो। बाय बाय, टेक केयर। अगर वीडियो अच्छा लगा करे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो। मेरे बहुत से लोग ऐसे हैं जो मेरा वीडियो देखते हैं, पचास परसेंट से ऊपर लोग ऐसे हैं जो वीडियो देखते हैं बट वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं। सो अगर अच्छा लगा करे तो सब्सक्राइब कर लिया करो। बाय।